अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Mom's Dishes. आज की रेसिपी है हमारी chickenmanchurian. आज ना आपको मेरे स्टाइल में ये chickenmanchurian बनाकर दिखाऊंगी। और ये chickenmanchurian ना रोटी के साथ, राइस के साथ भी खा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इवनिंग स्नैक्स के जैसा भी खा सकते हैं, क्योंकि ये सर्दियों के मौसम में ना, ये विंटर में इस चिकन को ऐसा chickenmanchurian बना के खाए तो बहुत मज़ेदार होता है। आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिए ये chickenmanchurian को मेरे स्टाइल में। और आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए और लाइक एंड कमेंट्स करके मुझे एनकरेज करिए फ्रेंड्स। सो लेट्स स्टार्ट। यहाँ मैंने एक के जी चिकन ली हूँ, बोनलेस चिकन ली हूँ फ्रेंड्स, छोटे छोटे पीसेस। इसको अच्छा सा वॉश करके मैं इसमें एक टीस्पून सॉल्ट और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून गरम मसाला और दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करती हूँ। फ्रेश बनाइए फ्रेंड्स, अदरक लहसुन का पेस्ट फ्रेश बनाकर डालिए, बहुत मज़ा होता है। और इसमें हाफ टी स्पून ऑरिगेनो ऐड करती हूँ और इसमें तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करती हूँ और तीन टेबलस्पून मैदा ऐड करती हूँ, ऑल मल्टीपर्पज़ फ्लोर ऐड करके इसमें ना दो अंडे ऐड करती हूँ। एक के जी चिकन है ना, इसलिए मैं दो अंडे ऐड करती हूँ। दो अंडे ऐड करने के बाद इसको हम अच्छा सा मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। और पानी नहीं ऐड करना है क्योंकि हम अंडे डालते हैं ना, इसलिए यही बस हो जाता है। और मैं कलर भी नहीं ऐड करी हूँ फ्रेंड्स, कलर की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए कलर भी नहीं ऐड करी हूँ। अच्छा सा मिक्स करने के बाद हम इसको एक वन आवर के लिए रेस्ट करने देना है। और यहाँ मैं वन आवर के बाद कढ़ाई में डीप फ्राई के लिए ऑयल रेडी कर ली हूँ। ऑयल थोड़ा हीट होने के बाद जो मैरिनेट हुआ है ना ये चिकन को वन आवर के बाद इसको मैं एक एक पीस के तरह ऐड करती हुई इसको मैं फ्राई कर लेती हूँ। लो फ्लेम में रख के फ्राई कर लेती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि हाई फ्लेम में रखे तो ऊपर जो चिकन होता ना वो पक जाता है, अंदर कच्चा रह जाता है, इसलिए इसलिए लो फ्लेम में रख के हम फ्राई कर लेना है। और एक साइड फ्राई होने के बाद हम हल्का सा टर्न करते हुए दूसरा साइड भी हम फ्राई कर लेना है। सिर्फ हम 80% कुक कर लेना है फ्रेंड्स, क्योंकि दूसरा प्रोसेस भी है, दूसरे प्रोसेस में हम 20% कुक कर लेंगे। और हमारा 80% चिकन कुक हो गया है और इसको हम एक प्लेट में शिफ्ट कर देंगे। देखिए हमारा चिकन भी तैयार हो गया है 80% कुक होके। और हम दूसरा प्रोसेस शुरू करेंगे। और इतना सा फ्राई करना है फ्रेंड्स बस। और मैं कलर भी नहीं ऐड करी हूँ, आप देखे हैं ना। और यहाँ मैं एक कढ़ाई में चार टेबलस्पून ऑयल ऐड करी हूँ और इसमें एक कटी हुई प्याज को ऐड करती हूँ। ऐसा पेटल्स के जैसा कट कर लेना है। और एक बड़ा शिमला मिर्च ऐसा पेटल्स के तरह कट करके ऐड कर लेना है।
इसको हम कैप्सिकम बोलते हैं। ऐसा ही हम पेटल्स के तरह कट करके इसको हम एक दो मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। दो मिनट के लिए फ्राई होने के बाद इसमें हम अब सॉसेस ऐड करेंगे। एक दो tablespoon red chilli sauce add करती हूँ और दो टेबलस्पून ग्रीन चिल्ली सॉस और दो tablespoon soya sauce. Soya sauce add करने के बाद एक टेबलस्पून टमाटो सॉस ऐड करती हूँ। इन सब सॉसेस को हम एक मिनट के लिए हम फ्राई कर लेना है। एक मिनट के लिए फ्राई होने के बाद इसमें हम चिकन ऐड करना है। जो 80 परसेंट कुक हुआ था ना, वो चिकन को हम ऐड करने के बाद यहाँ मैंने दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लेके उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करी हूँ और इसको लिक्विड करके ये लिक्विड को इसमें मैं ऐड करती हूँ। ऐड करके हम अच्छा सा मिक्स कर लेना है। अच्छा सा मिक्स होने के बाद इसको हम एक दस मिनट के लिए पका लेना है। इसके ऊपर मैं अब लिड कवर कर देती हूँ। लिड कवर करके मैं एक दस मिनट के लिए इसे मैं पका लेती हूँ। और दस मिनट के बाद देखिए हमारा गर्मा गर्म chickenmanchurian तैयार हो गया है। और इसमें ना फाइनल टच थोड़े हरे धनिया के पत्ते ऐड करेंगे। थोड़े हरे धनिया के पत्ते ऐड करने के बाद इसे हम फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये विंटर के सीज़न में ना ये chickenmanchurian बच्चों को बहुत पसंद आता है, क्योंकि ये विंटर में गर्मा गर्म ये chickenmanchurian खाए तो बहुत मज़ेदार होता है। आप भी ज़रूर ट्राई करिए। देखिए कितना अच्छा है, कितना जूसी जूसी होने और कितना सॉफ्ट होने बहुत अच्छा आता है। आप ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दीजिए। और आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन बटन ज़रूर प्रेस करिए और आपके फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स से शेयर करिए ये रेसिपी। और दूसरे मज़ेदार रेसिपी के साथ जल्दी में मिलेंगे। जब तक दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।